हेलो एवरीवान विलकम बैक टू इग्नु एश्टडी शो गाइज आज का विडियो इग्नु के उने स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही जादा इंपॉर्डेंट होने वाला है जो सभी स्टूडेंट्स ने इग्नु से वेड करने के लिए अपना इंटरेंस इसामिनेशन द विकेस आगे आपको जब इग्नु वेड में डमिशन हो जाएगा देन इग्नु वेड के लिए आपको असामिशन भी करना होता है जिसका मैं आपको सॉल्वड असामेंट भी प्रवाइड कराती हूँ इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिशे का एंड आप हमसे इ आप मही 2022 को इंट्रेस इग्जामनेशन दिया था विएड का एंड आपका रिजल्ट आया था 23 जून को टिक है बहुत सरे सुल्वड है जो की क्वालिफाइ कर चुके है तो उनके मेरिट लिस्ट के ऊपर आज के इस वीड़ो में डिसकेश करने वाले हैं सो बने रहे का वी नहीं होते हैं और वह एंट्रेस इग्जामनेशन दे चुके होते हैं तो इसके लिए आपके लिए सबसे पहले है आप इस वीड़ो में पता चल जाएगा विड़ो को चेक जरूर कर लिज़ेगा इसका लिंक को डिस्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो चलिए आजाए आपने ठोपिक के लिए हैं बात करें हैं by हमे कि आपका स्रैपताय क समय के यह खांड़ पर् डिखा कि अपws कि आपका मेलिक अपडेट किया जाएका थे संगत्व कर्का गए hand आप चाहे तो इसका स्क्रीन सॉट ले सकते हैं या फिर मैं से टेलिग्राम चैनल पर अप्लोड कर दूंगे आप कमेंट कर देना फाइंड टेलिग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सो चली सबसे पहले देख लेते हैं कि जेनरल का मैरेट लिस्ट का कटफ क्या जा तो सबसे पहले देखिए सबसे हाइस्ट मार्स जेनरल कैटेग्री में गया है यहां पर 80 मार्स गया है आप यहां पर देख सकते हैं और 80 के नीचे जितने भी स्टूरेंट से सब इस मैरेट लिस्ट में आ चुके हैं यहां पर देख सकते हैं हाइस्ट मार्स है एक्टी उसक प्टम सीटिडि के वेटी को रखा गया है 67 इसी के लिए तो उनका माम मादा गया या फिर हाइस माक्स क्या तो यहां पर देख सकते हैं स्यस्तिय और 66 से नीचे वाले सभी स्ट्वेंट इस मेरेट लिस्ट में है चले देखते हैं और आगे वेटिंग लिस्ट कितने एक पर रखा गया है तो 58, 56 और 56 तीन स्टूडेंट्स को वेटिंग लिस्ट में रख दिया गया है सब्सक्राइब लिस्ट के बाद कि क्या प्रोसेस होती है वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगी चले नेक्स्ट आ जाते हैं सब्सक्राइब के लिए आप देख सकते हैं सब्सक्राइब का हाइस मार्क्स गया है 67 उसके नीचे 64, 61, 60 यह सभी चारो स्टूडेंट्स का मेरे में लिस्ट में रखा गया है और नेक्स आ जाता है आपको ओवी सी ओ नीचे में कितना आपाइएस मार्क्स नदर मैरेट लिस्ट में इंका नाम आ हो जाये फाइन ऑप दूडेंट्स को बेटिंग लिस्ट में रखा जया हगया चले देख लेटे हैं और नूटेक्त से अव जो हाई एस्ट मार्क से रखेंग देख लेते हैं तो यह जो कि इस स्टी सब्सक्राइब आज़ के नेक्स देखा जाए तो आगे का दो पेज जो है वो ब्लैंक है यहां पर आगे पीछ नहीं दिया घ्या घ्या फाइंट जाली आपको बताती हुँ यह तो हो गया मैंट लिस् इतिक सो अगत्य आपकते अभिशते अचिछ से छAttी, उधनष भी वेच्छ बादा में वाल तो सिगया है अगया है वेच्छ में वेच्छ आप highest एक से लोल गाव जा जाता है तो उन में इनका final merit list में नाम आ जाएगा इस तरीके से process होता है तो देख लिए आप लोगों ने किस तरीके से merit list बन के आता है और कितना marks रहता है तो इसी के आसवास इस बार का भी marks रहेगा means आपका merit list बनेगा और मैं आपको बता दू different different regional center के तरब से different different merit list update किया जाता है हड़े एक regional center का अलग-अलग होता है जो मैं आपको ये दिखा रहे हूँ ये मुंबई regional center का है सब्सक्राइब कर दिया जाएगा अगर थोड़ा दिन और डिले होता है देर मैं आज सी को इमेल करूंगी और मैं वहाँ से information लोगी कि कब तक आपका merit list update कर दिया जाएगा तब तक आप हमारे चैनल के साथ बने रहे है जैसे ही आपका merit list update किया जाएगा आपको अपडेट कर दूंगी तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही रखते हैं वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को सभी एस्ट्वें के साथ सेर कर दे तो थाइंक्यू ठेक्या और बाबाए आप हैँ तो पर देक्या गवाया तो खेएंक्या पर थादेब में घ जरुचा में जरुचे के समूंगी एझार करें ख एक्राइब एक्र साथियो का हुझ गछा रखना ही